हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel I T I online Gyan में। दोस्तों, आप सभी को पता चल गया होगा कि झारखंड में नए सत्र के लिए आपका दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तेईस के नए सत्र के लिए I T I में नामांकन स्टार्ट हो चुका है। आवेदन करने के लिए आपका चार तारीख से बीस अगस्त तक आपका आवेदन यहाँ पे आप भर सकते हैं। इसके लिए आपको J C E C B board पे ऑफिशियल वेबसाइट पे आके ऑनलाइन आवेदन करना है। खैर, मैं आज के इस वीडियो में ये जानकारी देने नहीं आया हूँ। तो आज की इस वीडियो में स्टूडेंट्स के साथ अक्सर कुछ स्टूडेंट्स के साथ ये कन्फ्यूज़न बनी रहती है कि आप यदि आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है, यदि आप S T S C O B C से बिलोंग करते हैं और आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या आवेदन कर सकते हैं? जी हाँ, आप आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, आवासीय सर्टिफिकेट होना चाहिए। देखिए, यहाँ पे साफ साफ नोटिफिकेशन में आपको ये चीज़ें बताई गई है। तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में आ जाएंगे। देखिए, हमारे पास झारखंड जो संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद है उन्हीं का नोटिफिकेशन है। यहाँ पे तीसरे नंबर पे आप आएंगे, यहाँ पे आवासीय अर्हता, ठीक है, इसे मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। तो देखिए, यहाँ पे आवासीय अर्हता यहाँ पे साफ यहाँ पे बताई गई है कि झारखंड के कैंडिडेट यानी कि झारखंड के रहने वाले यहाँ के जो परमानेंट निवासी हैं, चाहे अस्थायी निवासी हैं, वही यहाँ के I T I के गवर्नमेंट कॉलेज में नामांकन ले सकते हैं। इसके लिए आपको झारखंड के ब्लॉक लेवल या अनुमंडल या जो डी सी लेवल का जो आवासीय प्रमाण पत्र होता है, जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, वो आपके पास होना ही चाहिए। यदि आप किसी category S T, S C, O B C caste certificate यदि आपके पास नहीं है तो आप जनरल कैटेगरी में आ जाएंगे, लेकिन आपको झारखंड स्टेट का, झारखंड राज्य का निवासी होने का प्रमाण पत्र आपको देना होगा, जो कि आपका आवासीय प्रमाण पत्र होता है। तो ये यहाँ पे साफ साफ बताई गई है। यदि आपके पास नहीं है तो आप आवेदन ना करें, आप किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट में आप आवेदन ले सकते हैं, आपको घबराने की बात नहीं है, वहाँ पे कोई भी नामांकन ले सकता है। लेकिन यदि आप गवर्नमेंट में पढ़ना चाहते हैं तो आपको ये सर्टिफिकेट होना ही चाहिए। और ये सर्टिफिकेट में कौन कौन से ज़रूरी डॉक्यूमेंट है, इससे रिलेटेड मैंने यहाँ एडवर्टाइजमेंट आने से पंद्रह बीस दिन पहले ही आपको नोटिस कर दिया था कि ये ज़रूरी डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं, तो आप अप्लाई कर दें। खैर, अभी कुछ दिनों का समय है, बीस तारीख है, बीस तारीख तक दस दिनों का लगभग समय है आपके पास, हो सके तो डेट बढ़ सकती है। तो यदि आप यहाँ के निवासी हैं और आपके पास ये सर्टिफिकेट नहीं है तो आप अभी आवेदन कर दें, हो सके तो आपका तत्काल में बन जाए।
क्योंकि बिना आवासीय, बिना कास्ट सर्टिफिकेट का आप आवेदन करेंगे तो बाद में आपको दिक्कतें हो जाएगी। बेकार में आपका जो ऑनलाइन फ़ी है चार सौ रुपये, दो सौ रुपये, वो बेकार में चला जाएगा। इसलिए आप सही रूप से आवेदन करें। इसके अलावा यदि आपको किसी भी चीज़ का दिक्कत होता है फॉर्म भरते समय या एडमिशन लेते समय या एडमिशन लेने के बाद भी यदि आपको किसी तरह का परेशानी होगी तो हमारे चैनल में आप कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए यही ज़रूरी आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी। तो आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी? अगर आपको किसी दोस्त को इस इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है तो आप उसे शेयर कर सकते हैं। वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।